दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अटल पेंशन योजना के बारे में। अटल पेंशन योजना सरकार की तरफ से चलाई जाने वाली एक महत्वपूर्ण योजना है। इस योजना के अंतर्गत कोई भी 18 से 40 वर्ष के बीच का व्यक्ति इनरोल कर सकता है। इस योजना के अंतर्गत 60 वर्ष पूरे होने के बाद में सरकार की तरफ से आपको एक पेंशन जारी कर दी जाती है। इस योजना की खास बात यह है कि इस योजना के अंतर्गत जो पेंशन अमाउंट है आप खुद से ही निश्चित कर सकते हैं किस अमाउंट की आपको पेंशन चाहिए। जो भी आप पेंशन अमाउंट को चुनते हैं उतनी पेंशन सरकार की तरफ से आपको जारी कर दी जाती है। तो आज की इस video में हम जानने वाले हैं कि atal pension yojana kya hai, इस योजना की क्या Eligibility है, किस तरीके से इस योजना के अंतर्गत आप एनरोल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
देखिए, टेंशन मत लीजिए, पेंशन पक्की करवाइए। सरकार की एक योजना है अटल पेंशन योजना, उसमें हर महीने आपको पांच हजार रुपया पेंशन मिलेगा और सरकार की गारंटी है इसमें। जी हाँ।
तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस योजना में मिलने वाले बेनिफिट की। तो अटल पेंशन योजना के अंतर्गत आपको लाइफ टाइम के लिए गारंटेड मंथली पेंशन दी जाती है। इस योजना के अंतर्गत जो भी लाभार्थी है अगर उसकी डेथ हो जाती है तो जितने अमाउंट की पेंशन लाभार्थी को मिल रही थी वही पेंशन उसकी पत्नी को मिलने लगती है। और वहीं इस योजना के अंतर्गत जो पत्नी है उसकी भी अगर डेथ हो जाती है उस केस में जो भी पॉलिसी का नॉमिनी होगा उसको 1,70,000 से लेकर के 8,50,000 रुपये की धनराशि एक मुश्त दे दी जाती है। और वहीं बात करें इस योजना के अगले बेनिफिट के, तो इस योजना के अंतर्गत आप पॉलिसी लेते समय उसी समय डिसाइड कर सकते हैं कि कितनी पेंशन आपको चाहिए। इस योजना के अंतर्गत आप 1000, 2000, 3000, 4000 या फिर 5000 तक की पेंशन हर महीने हासिल कर सकते हैं। जिस भी पेंशन अमाउंट के लिए आप इनरोल करते हैं उसके एवज में आपको थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन करना पड़ता है। इस योजना के अंतर्गत जो भी कंट्रीब्यूशन किया जाता है वह आपकी एज साथ ही में आपके पेंशन अमाउंट पर डिपेंड करता है। कंट्रीब्यूशन की धनराशि को बताने से पहले मैं आपको बता देता हूं इस योजना की Eligibility. तो इस योजना के अंतर्गत 18 से 40 वर्ष के बीच का कोई भी भारतीय नागरिक इनरोल कर सकता है। इस योजना के अंतर्गत सभी असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले व्यक्ति अपना एनरोलमेंट करा सकते हैं। असंगठित से मतलब यहाँ पर यह है कि उस कंपनी की तरफ से जिस भी वो कंपनी में काम कर रहे हैं वहाँ पर कोई उनको पेंशन ना मिल रही हो, या फिर वह अपना खुद का काम करते हो, या फिर वह किसान हो, वो सभी लोग इसमें एनरोलमेंट करा सकते हैं। और वहीं लाभार्थी के पास में अपना खुद का एक बैंक खाता होना चाहिए। तो अब हम बात कर लेते हैं कि अटल पेंशन योजना में कब और कितना पैसा हमें डिपॉजिट करना होगा। इसके लिए हमें एनएसडीएल की ऑफिशियल Website पे आ जाना है। इसका हमने video डिस्क्रिप्शन में भी Link दे रखा है। यहाँ पर आप आएंगे तो योजना का कंट्रीब्यूशन चार्ट देखने को मिल जाता है। आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का चार्ट डिस्प्ले हो जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर की तरफ ही आपको बताया गया कि आप कितना अमाउंट की पेंशन लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर एक हज़ार रुपये की पेंशन है, दो हज़ार रुपये की पेंशन है, तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार रुपये की पेंशन है।
और वहीं पर नीचे की तरफ आपको देखने को यह भी मिल जाता है कि इस पेंशन योजना के अंतर्गत नॉमिनी को कितना पैसा दिया जाता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे नॉमिनी को अगर आप एक हज़ार रुपये की पेंशन लेते हैं तो एक लाख सत्तर हज़ार रुपये नॉमिनी को दिए जाते हैं। और वहीं पर अगर आप पाँच हज़ार रुपये महीने की पेंशन ले लेते हैं तो साढ़े आठ लाख रुपये नॉमिनी को दिए जाते हैं। तो यहाँ पर नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो अब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है कि जो भी पेंशन आप लेना चाहते हैं उस पेंशन अमाउंट के हिसाब से आपको कितना पैसा डिपॉजिट करना होगा। तो यहाँ पर आपको एज के हिसाब से आपको चार्ट दिया गया है, तो जो भी आपकी एज है फर्स्ट रो में आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर 25 इयर्स में अगर आप इस योजना में एंटर करते हैं तो आपको मंथली जो कंट्रीब्यूशन करना होगा 76 रुपये कंट्रीब्यूशन करना होगा। और वहीं अगर आप क्वार्टरली करते हैं तो दो सौ छब्बीस रुपये करना होगा। और वहीं पर अगर आप हाफ ईयरली पेमेंट करते हैं तो चार सौ उनचास रुपये आपको पेमेंट करने होंगे। और एक हज़ार रुपये की पेंशन लेना चाहते हैं तो आपको सेवेंटी सिक्स रुपये महीना के जमा करने होते हैं। और वहीं अगर आप इसी पेंशन को डबल करते हैं यानी कि दो हज़ार रुपये की पेंशन करते हैं तो आपको एक सौ इक्यावन रुपये हर महीने जमा करने होते हैं। और वहीं तीन हज़ार रुपये की पेंशन के लिए आपको दो सौ छब्बीस रुपये जमा करने होंगे। चार हज़ार रुपये की पेंशन के लिए तीन सौ एक रुपये डिपॉजिट करने होंगे। और वहीं अगर आप पाँच हज़ार रुपये की पेंशन लेते हैं तो आपको तीन सौ छिहत्तर रुपये डिपॉजिट करने होंगे। या जो पैसा है कितने सालों के लिए डिपॉजिट करना है आप यहाँ पर उसके बारे में भी डिटेल देख पा रहे हैं। यहाँ पर अगर आप 25 साल में एंटर होते हैं तो आपको 35 सालों तक यह पैसा जमा करना होगा। इसके अलावा मैंने एक कैलकुलेटर भी दे रखा है। कैलकुलेटर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेशनल पेंशन प्रणाली का एक कैलकुलेटर डिस्प्ले हो जाता है, जिसमें आपको कुछ सिलेक्शन करने हैं। उसके बाद में जो भी आपका पैसा एग्जैक्ट जमा होगा और कितना पैसा आपको पेंशन के रूप में दिया जाएगा उसके बारे में डिटेल में आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको इस कैलकुलेटर में ड्रैग करके अपनी एज को सेलेक्ट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर 21 ईयर्स को सेलेक्ट कर दिया है। उसके नीचे आपसे पूछा जाता है कि कितने अमाउंट की आप पेंशन चाहते हैं, तो एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार जितना भी अमाउंट की आप पेंशन चाहते हैं आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये की पेंशन चाहता हूँ तो मैं पाँच हज़ार के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। इतना सेलेक्ट करने के बाद में आप यहाँ पर देखेंगे कि आपको कितने सालों तक पैसा डिपॉजिट करना है। तो यहाँ पर देखेंगे कि आपको 39 ईयर्स तक इस पैसे को डिपॉजिट करना है। और उसी के नीचे आपको इंटरेस्ट रेट सेलेक्ट करने का भी ऑप्शन आता है। तो यहाँ पर आप चाहें तो इसको ड्रैग करके चेंज कर सकते हैं, अदरवाइज आपको ऐसे ही रहने देना। यहाँ पर आप देखेंगे कि आपका जो अमाउंट है, कितना आपको अमाउंट मंथली डिपॉजिट करना है, कितना आपको हाफ ईयरली जमा करना है। और उसी के नीचे आप यहाँ पर देखेंगे कि आपका टोटल पैसा कितना डिपॉजिट होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे एक लाख पच्चीस हज़ार आठ सौ बानवे रुपये आपको जमा करना है। और वहीं पर आप देखेंगे टोटल कॉर्पस अमाउंट कितना आपका क्रिएट होगा। तो आप यहाँ पर देखेंगे आठ लाख चौंसठ हज़ार चार सौ उन्नीस रुपये टोटल तैयार हुआ। यहाँ पर जो कॉर्पस अमाउंट है या नॉमिनी को दिया जाता है, साथ ही में जो पेंशनर है उसको पाँच हज़ार चालीस रुपये का अमाउंट उसको लाइफ टाइम के लिए दिया जाएगा। तो अब हम बात कर लेते हैं अगर आप इस पेंशन योजना को लेना चाहते हैं तो किस तरीके से आप इसको अवेल कर सकते हैं। तो पेंशन योजना को लेने के लिए आप चाहें तो आप ऑफलाइन में जिस भी बैंक में आपका बैंक अकाउंट है, चाहे वो पंजाब नेशनल हो, आईसीआईसीआई बैंक हो या फिर एचडीएफसी बैंक हो या फिर स्टेट बैंक हो, जा करके वहां पर आपको सिंपल वन पेज का फॉर्म फिल करना है। फॉर्म अगर आपको चाहिए तो मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे रखा, आप इस फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। इस फॉर्म को फिल करने के बाद में आपको अपनी बैंक पासबुक और अपने आधार कार्ड की प्रतिलिपि को इसमें अटैच कर देना है और अपनी बैंक में आपको सबमिट कर देना है। इसके अलावा अगर आप ऑनलाइन ही इस पेंशन योजना को लेना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं। जितने भी बैंक है आमतौर पर सभी ऑनलाइन भी फैसिलिटी देते हैं, जिस पर आप ऑनलाइन खुद से ही अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन किस तरीके से पेंशन योजना में रजिस्ट्रेशन किया जाता है, इसके लिए आपको यहाँ पर मैं छोटा सा डेमो दे देता हूँ। आपको अपनी बैंक की वेबसाइट पे आ जाना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना यूजर नेम, यहाँ पर पासवर्ड और यहाँ पर जो कैप्चर कोड दिखाई दे रहा है इसको फिल कर देना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। लॉगिन होने के बाद में आपको यहाँ पर ई सर्विस के ऑप्शन में आ जाना है। यहाँ पर आपको मोर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। मोर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, इसके बाद में आपके सामने पेज कुछ इस तरीके का डिस्प्ले आएगा। यहाँ पर आपको सोशल सिक्योरिटी स्कीम का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है और इसके बाद में आपको यहाँ पर सेलेक्ट स्कीम के ऑप्शन में आ जाना है। यहाँ पर आपको अटल पेंशन योजना सेलेक्ट कर देना है और यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद में आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपका सीआईएफ नंबर सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, आपको यहाँ पर अपना सीआईएफ नंबर सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अटल पेंशन योजना का ऑनलाइन जो फॉर्म है आपके सामने डिस्प्ले आ जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे 90% आपकी सभी इंफॉर्मेशन पहले से फिल है। आपको यहाँ पर जो चीज़ें फिल नहीं है उस पर आपको इंफॉर्मेशन को फिल करना है। यहाँ पर आपको प्लेस ऑफ एप्लीकेशन के ऑप्शन में अपने सिटी के नेम को टाइप कर देना है और इसके बाद में आपसे यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि इस योजना के अलावा किसी अदर पेंशन योजना का लाभ तो नहीं पाते हैं। अगर आप पाते हैं तो यहाँ यस सेलेक्ट करना है और अदरवाइज आपको यहाँ पर नो ही सेलेक्ट कर देना है। और उसके बाद में यहाँ पर अपना आधार नंबर फिल कर देना है। यहाँ पर अगर आप टैक्स पेयर हैं तो आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट कर देना है और यहाँ पर अगर आप मैरिड हैं या अनमैरिड हैं आपको इस ऑप्शन में सेलेक्ट कर देना है। और उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर नॉमिनी की डिटेल को फिल करने का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर नॉमिनी से क्या रिलेशन है इस ऑप्शन के माध्यम से आपको सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपकी वाइफ है तो यहाँ पर आपको स्पाउस को ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर नॉमिनी का नेम, मिडिल नेम और यहाँ पर आपको लास्ट नेम फिल कर देना है और यहाँ पर नॉमिनी का आधार नंबर फिल कर देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पर आपको पेंशन अमाउंट को सेलेक्ट करने का ऑप्शन आता है। तो यहाँ पर आप जितनी भी पेंशन चाहते हैं, एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार, उतनी पेंशन को आप सेलेक्ट कर देंगे। और यहाँ पर ऑटो डेबिट के ऑप्शन में आकर के जिस डेट को आपके अकाउंट से पैसे काटे जाएं यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। और इसके बाद में नीचे की तरफ आएंगे तो इस पेंशन योजना का payment monthly, quarterly, half yearly किस तरीके से करना चाहते हैं आपको सेलेक्ट कर देना है। एसएमएस अलर्ट लेना चाहते हैं, नहीं लेना चाहते हैं, आपको यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेना है। इसके बाद में आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद में आपकी जो एप्लीकेशन है आपकी तरफ से सबमिट हो जाएगी, जिसके बाद में आपकी पॉलिसी जारी होगी तो आपको एसएमएस के माध्यम से नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ आज video आपको काफ़ी पसंद आया होगा। इस video को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, इस video को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करिएगा। मिलते हैं अपने नए किस video में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।